गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आज हम इस वीडियो में अफ्रीका महाद्वीप के बारे में चर्चा करेंगे। इससे पहले हम एशिया महाद्वीप का अध्ययन कर चुके हैं और आज हम एशिया महाद्वीप के बाद में अफ्रीका महाद्वीप की चर्चा करेंगे। एशिया महाद्वीप के बाद में सेकंड बड़ा महाद्वीप है अफ्रीका महाद्वीप, यानी कि क्षेत्रफल की दृष्टि से इस महाद्वीप का सेकंड स्थान है, दूसरा स्थान है, प्रथम स्थान एशिया का है। तो देखो ये महाद्वीप जो है इसमें पचपन देश हैं, पचपन देश हैं, एशिया में चौवन हैं और इसके छह देश जो हैं वो द्वीपीय देश हैं, सागर में बसे हुए देश हैं छह। और इस महाद्वीप को हम समग्र दृष्टि से देखें तो ऐसा ये दिखाई दे रहा है कि चारों तरफ से सागर और महासागरों से ये महाद्वीप घिरा हुआ है। ठीक है, तो सर सबसे अधिक तो इसमें देश हैं, पचपन देश किसी भी महाद्वीप में नहीं है। ठीक है, दूसरी इसकी खास विशेषता ये है कि इस महाद्वीप से होकर तीन प्रमुख अक्षांश गुजरते हैं। उत्तर में कर्क रेखा गुजरती है, मध्य से विषुवत रेखा गुजरती है और दक्षिण से मकर रेखा गुजरती है। आप लोगों को सबको पता है कि भूमध्य रेखा के दोनों तरफ यानी कि मकर और कर्क के बीच में कौन सा कटिबंध आता है? उष्ण कटिबंध आता है। तो साफ दिखाई दे रहा है कि लगभग अफ्रीका महाद्वीप उष्ण कटिबंध में आता है। और उष्ण कटिबंध की क्या विशेषता है? अत्यधिक तो तापमान रहता है और अत्यधिक वर्षा होती है, और अत्यधिक वर्षा तापमान दोनों होते हैं, वहाँ पर घने वन मिलते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर काफ़ी अच्छे वन भी यहाँ पर मिलते हैं, अच्छा खासा मरुस्थल भी यहाँ मिलता है। तो अनेक विशेषताएं लिए हुए ये एक ऐसा महाद्वीप है जिसमें आधुनिक से लेके प्राचीनतम समय की सारी की सारी संस्कृतियां और सभ्यताएं मिलती हैं। और माना जाता है कि आधुनिक मानव का जन्म भी अफ्रीका महाद्वीप में ही हुआ था, यानी कि हमारी जन्म, हमारे पुरखों की जन्मभूमि इसी को माना जाता है। तो देखो अफ्रीका महाद्वीप जो है इसका हम देखें उत्तर से दक्षिण तक विस्तार, तो काफ़ी विस्तार है और एक इसके उत्तर में जो ये भूमध्य रेखा, भूमध्य सागर है, ये इस महाद्वीप को यूरोप से अलग करता है, ठीक है। ये जिब्राल्टर जलसंधि है जो यूरोप के स्पेन देश से अलग करती है, ठीक है। फिर हम इसके पूर्व में आए तो यहाँ पर लाल सागर जो है ये इसको एशिया महाद्वीप से अलग करता है, क्योंकि ये अरब प्रायद्वीप है इधर, ठीक है। ये एशिया महाद्वीप से अलग करता है लाल सागर। लाल सागर और भूमध्य सागर को जोड़ने के लिए यहाँ पर मिस्र देश ने स्वेज नहर का निर्माण किया है। अठारह सौ उनहत्तर में उसका उद्घाटन हुआ था। यहाँ से लेके यहाँ तक ये जो आपको चौंची दिखाई दे रही है ये सिनाई प्रायद्वीप है। ये सिनाई प्रायद्वीप है जो एशिया महाद्वीप में आता है। ए, एशिया महाद्वीप के सिनाई प्रायद्वीप की ये स्थल संधि को काट के और यहाँ पर स्वेज नहर निकाली गई थी, जिससे लाल सागर और भूमध्य सागर को जोड़ा गया है। इस स्वेज नहर से भारत को भी फायदा हुआ है, क्योंकि पहले व्यापार के लिए इधर से अफ्रीका का पूरा चक्कर लगा के भारत को लंदन जाना पड़ता था। भारत की जहाज जाती थी, व्यापारिक जहाजें, उनको यहाँ से चक्कर लगा के जाना पड़ता था। अब क्या है कि बम्बई से सीधा अरब सागर से लाल सागर में आते हैं, लाल सागर से फिर भूमध्य सागर और फिर लंदन चले जाते हैं। तो बहुत कम दूरी हो गई है भारत और लंदन के बीच में। तो ये जो स्वेज नहर है ये भूमध्य सागर और लाल सागर को जोड़ती है, यानी कि इसको याद करने का एक सूत्र है, स्वेज नहर को भूल जाओ, यानी कि स्वेज नहर जो है वो भूमध्य सागर और लाल सागर को जोड़ती है, भूल जाओ मतलब, ठीक है। फिर इसके हम पूर्व में आते हैं तो ये हिंद महासागर का क्षेत्र है, संपूर्ण क्षेत्र हिंद महासागर में आता है ये, यानी कि इसके पूर्वी जो सीमा है वो हिंद महासागर से घिरी हुई है और इसके पश्चिम में अटलांटिक महासागर है, ठीक है। दोनों महासागर इसके दक्षिण में मिल जाते हैं और यहाँ पर इसके एक प्रायद्वीप है जो सोमाली प्रायद्वीप के नाम से जाना जाता है। ये अफ्रीका महाद्वीप का सबसे बड़ा प्रायद्वीप है, ठीक है। ये हॉर्न ऑफ अफ्रीका माना जाता है। ये चार देश हैं और इन चार देशों को हॉर्न ऑफ अफ्रीका कहा जाता है। और इसकी विशेषता क्या है हॉर्न ऑफ अफ्रीका की, ये पशुपालन का क्षेत्र है, ठीक है। एक ही विशेषता है, ये हॉर्न ऑफ अफ्रीका पशुपालन का क्षेत्र है। इसके पूर्व में ये तंजानिया है और तंजानिया के दो द्वीप हैं ये, ठीक है। उत्तर में पेम्बा द्वीप है और दक्षिण में जंजीबार द्वीप है, जो दुनिया की 90% से अधिक लौंग का उत्पादन करते हैं ये दोनों छोटे छोटे द्वीप, ठीक है। तो यहाँ लौंग और इलायची का उत्पादन बहुत ज़्यादा होता है और ये तंजानिया के दो द्वीप हैं, ठीक है। फिर इसके और दक्षिण पूर्व में आते हैं तो ये मेडागास्कर द्वीपीय देश है जिसको मालागासी भी कहते हैं, ठीक है। मालागासी के बराबर में मॉरिशस है, यानी कि इसके छह द्वीपीय देश जो हैं वो मैंने पिंक कलर में दिखा रखे हैं। देखो अटलांटिक महासागर में दो हैं, केप वर्डे द्वीप और साओ टामे द्वीप, और इधर हिंद महासागर में है सेशल्स द्वीप और कोमोरोसोस और मेडागास्कर और मॉरिशस। ये छह द्वीपीय देश हैं। अक्सर परीक्षा में केप वर्ड द्वीप के बारे में पूछा जाता है, या तो सागर का नाम पूछ लेगा या अफ्रीका का तट पूछ लेगा है तो ये, और फिर सागर का नाम पूछे तो अटलांटिक महासागर में आता है, ठीक है। यहाँ पर इसके खाड़ी है जिसको गिन्नी की खाड़ी कहते हैं, यानी कि इसके पश्चिमी तट पर अटलांटिक महासागर में एक खाड़ी है जिसका नाम है गिन्नी की खाड़ी, ठीक है। फिर इसके दक्षिण में गुड होप अंतरीप है, ये लाल रंग से मैंने दिखा रखा है, ये गुड होप अंतरीप है जो अफ्रीका महाद्वीप की दक्षिणी सीमा है, ठीक है। इसको उत्तम आशा अंतरीप भी कहते हैं। इसके दो जलीय मार्ग हैं, अंतर्राष्ट्रीय जलमार्ग, एक तो स्वेज नहर है और दूसरा गुड होप अंतरीप है। यहाँ से होके अंतर्राष्ट्रीय मार्ग निकलता एक चैनल, ठीक है। ये मोजाम्बिक चैनल है, इन दोनों भूखंडों को अलग करता है मोजाम्बिक चैनल। तो इससे संबंधित, अफ्रीका से संबंधित मोटी मोटी बातें ये थी। अब देखो अफ्रीका महाद्वीप की स्थलाकृतियाँ। शुरू में उत्तर साइड में हम देखें तो एटलस पर्वत है, और एटलस पर्वत की सर्वोच्च चोटी पूछे तो डूबकर चोटी है ये ये मैंने लिख रखा है यहाँ पे और इस पे निशान भी है, जो लाल पॉइंट लगा रखा है ये सर्वोच्च चोटी दिखाई है एटलस पर्वत की। अफ्रीका महाद्वीप का एकमात्र मोड़दार पर्वत है ये एटलस, और इसकी दिशा बहुत बार पूछते हैं कि अफ्रीका महाद्वीप में कहाँ है, तो ये उत्तर पूर्व में आता है। और ये जो है ये नाइजर नदी है, ये नाइजर नदी है और इस पर एक बांध है जिसका नाम है केंजी बांध, ठीक है। इसको कैसे याद कर सकते हो, नाई होता है उसके पास कैंची होती है, तो नाइजर नदी जो है वो ये यहाँ पर इसमें गिनी की खाड़ी में गिरती है और इसके ऊपर एक बांध है जो बहुत प्रसिद्ध बांध है, केंजी बांध, ठीक है। ये चांद झील है। और इधर हम पूर्व साइड में आए तो देखो ये केन्या पर्वत है, केन्या पर्वत है, केन्या देश में है। ये किलिमंजारो है जो अफ्रीका महाद्वीप का सर्वोच्च पर्वत है। ये दोनों पर्वत हैं, ये ज्वालामुखी पर्वत हैं, ठीक है, ये दोनों ज्वालामुखी पर्वत हैं। यहाँ से लेके इथोपिया से लेके और यहाँ ड्रेकेंसबर्ग पर्वत है अफ्रीका महाद्वीप में, यानी कि दक्षिणी अफ्रीका में है ये। यहाँ तक इस भूमि को उच्च भूमि बोलते हैं, पूर्वी उच्च भूमि अफ्रीका की, ठीक है। तो इथोपिया से लेके ड्रेकेंसबर्ग पर्वत तक की पूर्वी उच्च भूमि के बीच में केन्या और ये जो किलिमंजारो पर्वत है, ये दोनों पर्वत यहाँ पर हैं, ठीक है। अब आपसे ये पूछे कि किलिमंजारो पर्वत किस देश में है, तो ये तंजानिया देश में है, ठीक है। फिर इसके बगल में देखो ये है कंगो नदी। कंगो नदी उत्तर में बहती है और फिर ये दक्षिण पश्चिम में आती है इधर। इसके ऊपर भी दो बांध हैं, जलप्रपात हैं, सॉरी दो जलप्रपात हैं, ये मैंने लाल रंग से दिखा रखे हैं दोनों जलप्रपात। एक का नाम है लिविंग स्टोन और दूसरे का नाम है स्टैनले, स्टैनले जलप्रपात, ठीक है। तो कई बार पूछते हैं कि ये जो कांगो या नाई, इसका दूसरा नाम है जायरे नदी, ठीक है। तो जायरे नदी किस में गिरती है, तो ये भी अटलांटिक महासागर में गिरती है, यानी पूर्वी साइड में। इस नदी की खास विशेषता है कि ये भूमध्य भूमध्य रेखा को दो बार काटती है। अक्सर परीक्षा में पूछा जाता है कौन सी नदी है अफ्रीका महाद्वीप की जो विषुवत रेखा को दो बार काटती है। एक बार तो ये उत्तर में बहती है तब काटती है, फिर उत्तर में बह के ये दक्षिण की तरफ मुड़ती है तो फिर काटती है, यानी कि जायरे यानी कि कंगो नदी विषुवत रेखा को दो बार काटती है। फिर इसके दक्षिण में देखें तो ये है जाम्बेजी नदी, ये जाम्बेजी नदी है और जाम्बेजी नदी के ऊपर करीबा बांध बनाया गया है, करीबा बांध बनाया गया है और इस पे एक जलप्रपात है जिसका नाम है विक्टोरिया जलप्रपात, ठीक है। ये किस में गिरती है, ये यहाँ गिरती है, मोजाम्बिक चैनल में गिरती है, ठीक है। मोजाम्बिक सागर बोल सकते हैं, चैनल बोल सकते हैं, इसमें गिरती है। ये है लिम्पोपो नदी जो अफ्रीका महाद्वीप के दक्षिण में है और ये यहाँ से निकल के और मकर रेखा को दो बार काट के और ये ये भी मोजाम्बिक सागर में गिरती है, यानी कि हिंद महासागर में गिरती है। तो इसके ऊपर आपसे ये सवाल करे कि लिम्पोपो नदी किस रेखा को काटती है, तो इसको याद करने का तरीका ये है, लिम्पोपो, पोपो मतलब पोपो कौन करती है? बकरी करती है। बकरी को अपनी राशि में क्या बोलते हैं? मकर बोलते हैं, है ना। तो मकर रेखा को पोपो लिम्पोपो नदी काटती है दो बार। ये भी उत्तर में जाती है तब काटती है और दक्षिण में आती है तब काटती है, ये भी दो बार काटती है। ये दक्षिण में दक्षिण अफ्रीका की सर्वोच्च चोटी है, दक्षिण अफ्रीका देश की, महाद्वीप की नहीं देश की, इसकी सर्वोच्च चोटी है ड्रेकेंसबर्ग पर्वत और इसमें से एक नदी निकलती है जिसको ऑरेंज नदी कहते हैं, ठीक है। ये अटलांटिक महासागर में गिरती है। तो अफ्रीका महाद्वीप की महत्वपूर्ण नदियां जो हैं उनमें तीन नदियां, एक तो नाइजर नदी, एक कांगो नदी और एक ऑरेंज नदी, ये तो गिरती हैं अटलांटिक महासागर में। और ये तीन नदियां, दो नदियां ये हैं, एक तो जाम्बेजी नदी और एक लिम्पोपो नदी, ये दोनों नदियां हिंद महासागर में गिरती हैं। तो इनका भी एक सूत्र बन सकता है, जैसे इसका ये जो जाम्बेजी नदी है इसका हम जा ले सकते हैं और लिम्पोपो नदी का ली ले सकते हैं, यानी कि जाली हिंद महासागर में और ना जा अटलांटिक, नाइजर नदी का ना ले सकते हैं और जम ये जो जायरे नदी है इसका जा ले सकते हैं। तो ना जा अटलांटिक और जाली हिंद महासागर, ऐसे सूत्र बना सकते हैं। तो ये जो लिम्पोपो नदी है ये भी मकर रेखा को दो बार काटती है और इसके ऊपर जो ये आपकी जम्बेजी नदी है इस पर दो जलप्रपात हैं, विक्टोरिया जलप्रपात और ये जो झील है एक जो करीबा बांध बनाया गया है उसके पीछे झील बनाई गई है जो अफ्रीका महाद्वीप की सर्वाधिक बिजली उत्पादन करती है। और यहाँ पर दक्षिण में जो पर्वत श्रृंखला है उसको ड्रेकेंसबर्ग पर्वतमाला कहते हैं। यहाँ पर सोना और हीरा निकाला जाता है। अब देखो ये दो नदियां हैं जो विषुवत रेखा और मकर रेखा को काटती हैं, तो ये विशेष करके ध्यान रखनी है। अब यहाँ पर विक्टोरिया झील है जो अफ्रीका महाद्वीप की सबसे बड़ी झील है, विक्टोरिया झील। और विक्टोरिया झील से एक धारा निकलती है जिसको श्वेत नील कहते हैं, और इधर एक और धारा बहती है जिसको ब्लू नील कहते हैं। ये दोनों धाराएं जब मिलती हैं तो इसको हम नील नदी कहते हैं। अब आपसे ये पूछा जाए कि नील नदी जो है उसकी मुख्य धारा जो है वो कहाँ से निकलती है, तो वो तो विक्टोरिया झील से ही निकलती है, और फिर उत्तर में बहते हुए ये दक्षिणी सूडान, सूडान और मिस्र होते हुए फिर ये भूमध्य सागर में गिरती है। ठीक है, तो ये जो नदी है ये मिस्र से होकर बहती है और इसके दोनों तरफ की जो पट्टी है वो जलोढ़ मिट्टी से बनी हुई है। यहाँ पर मिस्र में बहुत उपजाऊ मिट्टी मिलती है, काली मिट्टी मिलती है, इसलिए यहाँ पर कपास की खेती होती है। और मिस्र की जो कपास है वो अपनी क्वालिटी के लिए विश्व प्रसिद्ध कपास मानी जाती है। और इसको मिस्र को नील नदी का वरदान कहते हैं और नील का मरुदान भी कहते हैं इसको, क्योंकि यहाँ पर मरुस्थल है बहुत सारे, है ना, सारा मरुस्थल है, बहुत बड़ा मरुस्थल है, जो दुनिया का सबसे बड़ा मरुस्थल है वो सारा अफ्रीका महाद्वीप में ही है। और उनके बीच में, मरुभूमि के बीच में ये मिस्र देश जो है ये अच्छी खासी कृषि कर लेता है, उत्तम प्रकार की किस्म, उत्तम किस्म की कपास पैदा करता है मिस्र। और मिस्र ने ये जो स्वेज नहर निकाली है इससे भी ये व्यापार, अंतर्राष्ट्रीय व्यापार करता है। तो एक अच्छा देश है मिस्र, इसकी राजधानी काहिरा है मिस्र की। तो यहाँ से आपको एक बात ध्यान में रखनी है कि विक्टोरिया झील जो है वो अफ्रीका की सबसे बड़ी झील है, जिससे दुनिया की सबसे लंबी नदी निकलती है नील। और विक्टोरिया जलप्रपात जो है वो है जाम्बेजी नदी पर, ठीक है, वो विक्टोरिया जलप्रपात जो है वो तो जाम्बेजी नदी पर है, विक्टोरिया झील जो है उससे कौन निकलती है, नील नदी निकलती है। और विक्टोरिया झील से होकर ही विषुवत रेखा निकलती है। अब इसके बाद में अफ्रीका महाद्वीप के और स्थलाकृतियों के बारे में देखते हैं। देखो उत्तर में जो है ये सहारा मरुस्थल है, जो दुनिया का सबसे बड़ा मरुस्थल है। ये लीबिया देश में लीबियाई मरुस्थल है, और ये मिस्र में है ईस्टर्न मरुस्थल, और ये लुबिया में है लुबीनियन मरुस्थल, और सूडान में है ये, ठीक है। दो देश हैं, एक सूडान है, एक दक्षिणी सूडान है। तो ये जो लुबियन मरुस्थल है ये सूडान में आता है, और यहाँ पर दक्षिण में कालाहारी मरुस्थल है जो तीन देशों में है, बोत्सवाना, नामीबिया और दक्षिणी अफ्रीका में। इधर इसके पश्चिमी तट पर एक मरुस्थल और है जिसको नाबीब मरुस्थल बोलते हैं, ये नामीबिया में है।
और ये कटंगा पठार है जो अफ्रीका महाद्वीप के खनिज पदार्थों के लिए एक भंडार का काम करता है। टीन है, तांबा है, इनका उत्पादन यहाँ से होता है कटंगा पठार से। यहाँ पर वो जो ड्रेकेंसबर्ग पर्वत है उसके पास किम्बरले की खाने हैं, जोहान्सबर्ग की खाने हैं, उनसे हीरा और सोना निकलता है, लेकिन टीन का और तांबे का उत्पादन कटंगा पठार से होता है। ये कांगो क्षेत्र में आता है, यहाँ पर कांगो क्षेत्र है। कांगो नदी यहाँ से मध्य से गुजरती है और अटलांटिक महासागर में गिरती है। ये कांगो देश गणराज्य जो है वो अंदर की तरफ है, तट से उसकी ज़्यादा दूरी है, लेकिन फिर भी वो इस सागर का बेहद इस्तेमाल करता है। किस माध्यम से? ये उस जायरे नदी के माध्यम से ही करता है, क्योंकि अफ्रीका महाद्वीप की ये नदी है, ये नौकागम्य नदी है, इसके द्वारा ये जो कांगो गणराज्य है ये समुद्र का इस्तेमाल कर पाता है, यातायात का, का इस्तेमाल कर पाता है। तो ये जो आपके नक्शे में दिखाई दे रहे हैं ये मरुस्थल हैं, जो सहारा मरुस्थल है, लीबियाई मरुस्थल है, ईस्टर्न मरुस्थल है, लूबियन मरुस्थल है, कालाहारी मरुस्थल है और नामीब मरुस्थल है। देखो ये कालाहारी मरुस्थल है, इसकी एक जनजाति है जिसको बुशमैन जनजाति कहते हैं, वो नरभक्षी जनजाति मानी जाती है। कहते हैं कि वो सब कुछ सर्वहारा, मतलब सब कुछ खा जाती है, दीमक खा लेते हैं ये लोग, और दीमक को इनका चावल कहा जाता है। ये एक खुखार जनजाति होती है जो कालाहारी मरुस्थल में रहती है। और कालाहारी मरुस्थल का एक जीव है जो प्रसिद्ध जीव है, वो है शुतुरमुर्ग, जो सबसे बड़ा अंडा इसी का माना जाता है। तो कालाहारी मरुस्थल की दो विशेषताएं खास हैं, एक तो बुशमैन जनजाति रहती है और एक शुतुरमुर्ग जीव पाया जाता है। सहारा मरुस्थल का प्रसिद्ध जीव ऊंट है और यहाँ बद्दू जनजाति रहती है। बद्दू जनजाति जो है वो पशुपालक जनजाति होती है, पशु पालती है और घुमंतु होते हैं, वो एक स्थान से दूसरे स्थान पर घूमते रहते हैं और तंबुओं के घरों में रहते हैं। ठीक है, तो ये आपके मरुस्थल हैं जो परीक्षा की दृष्टि से महत्वपूर्ण हैं और अक्सर परीक्षा में पूछे जाते हैं। हाँ, अब देखो अफ्रीका महाद्वीप की एक भ्रंश घाटी है जो बहुत फेमस घाटी है। ये अफ्रीका के बीचों बीच निकलती है और अफ्रीका महाद्वीप को ऐसे जैसे ककड़ी फट जाती है वैसे फाड़े हुए हैं, यानी कि दरार आ गई है। ये प्रकृति का एक अजीब चिन्ह दिखाई दे रहा है कि इतने लंबे चौड़े भूखंड को भी प्रकृति कैसे बीच से फाड़ देती है। और इसके फटे हुए भाग में यानी कि भ्रंश घाटी में ही क्या है, अनेक अफ्रीका की झीलें हैं जो प्रसिद्ध झीलें हैं। देखो विक्टोरिया झील का ध्यान रखना, ये भ्रंश घाटी के अंदर नहीं है। इन भ्रंश घाटी की दो शाखाएं हैं, उनके बीच में है विक्टोरिया झील। तो कई बार इनका क्रम पूछते हैं। तो उत्तर में रोडल्फ झील है जो यहाँ पर है, और अल्बर्ट झील दूसरे नंबर पर आती है, उत्तर से दक्षिण चलते हैं तो फिर एडवर्ड झील आती है, फिर किबू झील आती है, और फिर उसके बाद में टंगानिका झील आती है, और दक्षिण में मलावी झील आती है। ये जो भ्रंश घाटी है ये एक प्रकृति का आश्चर्यजनक चिन्ह है। जो मलावी झील है यहाँ से शुरू होती है ये आपकी भ्रंश घाटी, और अफ्रीका के मध्य से होते हुए एशिया का मर्त सागर है वहाँ तक पहुँच जाती है। यहाँ पर इजराइल और जॉर्डन की सीमा पर मर्त सागर है और वहाँ तक ये झील पहुँच भ्रंश घाटी पहुँच जाती है। ठीक है, ये लाल सागर है, इसके पास से होते हुए जॉर्डन के मर्त सागर तक ये पहुंच जाती है और इसके पास से ही नील नदी बहती है। तो ये मैप में साफ आपको भ्रंश घाटी दिखा रखी है और इसकी झीलें जो हैं वो भी मैंने इसमें दिखा रखी हैं, अच्छे से याद हो जाएंगे आपको, क्योंकि ये मैप में दिखाने के बाद में आसान हो जाता है याद रखना। हाँ, तो अब हम अफ्रीका महाद्वीप के जो फैक्ट हैं उनको एक बार फिर दोहरा लेते हैं ताकि स्मृति में ये स्थायी हो जाए। देखो इसके उत्तर में भूमध्य सागर है और ये लाल सागर है, ये स्वेज नहर है जो अफ्रीका महाद्वीप को यूरेशिया से अलग करते हैं। इधर ये अरब सागर है और ओमान की खाड़ी और अमन की खाड़ी, ये जो है ये एशिया के इस अरब प्रायद्वीप से अलग करते हैं। लाल सागर है, ये भी इसी अरब प्रायद्वीप से अलग करता है। और ये लीबिया का अल अजीजिया स्थान है जहां दुनिया में सबसे अधिक तापमान मिलता है, अट्ठावन सेंटीग्रेड। ये एटलस पर्वत है जो अफ्रीका महाद्वीप का एकमात्र मोड़दार पर्वत है। ये जिब्राल्टर जलसंधि है जो यूरोप और अफ्रीका को अलग करता है। और ये गिनी की खाड़ी है, इधर हिंद महासागर है, इधर अटलांटिक महासागर है। इसमें पचपन देश हैं।
ये मोजाम्बिक चैनल है जो मेडागास्कर यानी मालागासी और अफ्रीका को अलग करता है। और ये जो है दो द्वीप हैं, पेमा द्वीप और जंजीबार, जो दुनिया की सबसे अधिक इलायची और लौंग का उत्पादन करते हैं। ये तंजानिया के द्वीप हैं। और ये छोटे छोटे देश हैं जो द्वीपीय देश हैं। एक तो है केप वर्ड द्वीप जो इसके पश्चिमी तट पर है, और हिंद महासागर में सेशल्स द्वीप और कोमोरोस द्वीप और मॉरिशस और मेडागास्कर, ये छोटे छोटे द्वीप इधर हिंद महासागर में हैं। और ये कीनिया चोटी है, पर्वत है। ये किलिमंजारो है जो अफ्रीका का सर्वोच्च पर्वत है। ये विक्टोरिया झील है जो अफ्रीका महाद्वीप की सर्वोच्च सबसे बड़ी झील है। और ये नील नदी है जो भूमध्य सागर में गिरती है, विक्टोरिया झील से निकलती है। ये वो छोटी छोटी आपकी झीलें हैं जो भ्रंश घाटी के अंदर हैं, क्रम से मैंने दिखा रखी हैं। ये मलावी झील है जिसको न्यासा झील भी कहते हैं। यहाँ से ये भ्रंश घाटी शुरू होती है और मर्द सागर, एशिया का मर्द सागर है, वहाँ तक ये घाटी जाती है, भ्रंश घाटी। और इधर ये जो है गुड होप अंतरीप है, इसको उत्तम आशा अंतरीप कहते हैं। दक्षिण अफ्रीका का लास्ट पॉइंट है ये, अफ्रीका महाद्वीप का बोल सकते हैं, दक्षिण अफ्रीका का बोल सकते हैं। तो इसमें ये जो हॉर्न ऑफ अफ्रीका है, इसके ये चार देश हैं, इरिट्रिया है, जिबूती है, इथोपिया है, सोमालिया है। इनको हॉर्न ऑफ अफ्रीका कहते हैं। ये क्यों प्रसिद्ध है? क्योंकि ये क्षेत्र पशुपालन का क्षेत्र है। ठीक है, ये जो सोमाली है ये सबसे बड़ा प्रायद्वीप है। ये प्रायद्वीप जो है इसको सोमाली प्रायद्वीप बोलते हैं। ये अफ्रीका महाद्वीप का सबसे बड़ा प्रायद्वीप है। एकमात्र महाद्वीप है जिससे विषुवत रेखा, कर्क रेखा, मकर रेखा गुजरती हैं। और विषुवत रेखा जो है वो मध्य भाग से गुजरती है, यानी कि संपूर्ण अफ्रीका महाद्वीप उष्णकटिबंध में आता है। जिब्राल्टर जल संधि, भूमध्य सागर, स्वेज नहर, लाल सागर, अरब सागर यूरेशिया से पृथक करते हैं। यूरेशिया से मतलब यूरोप और एशिया से पृथक करने वाले ये जो स्थल हैं, जलीय क्षेत्र हैं। सोमाली सबसे बड़ा प्रायद्वीप है। अफ्रीका का सबसे बड़ा या ऊंचा पर्वत किलिमंजारो है जो तंजानिया में है। पर पूर्वी अफ्रीका का उत्तरी भाग इथोपिया से शुरू होता है, पूर्वी उच्च भूमि, और दक्षिणी भाग ड्रेकेंसबर्ग पर्वत है। इन दोनों के बीच में दो ज्वालामुखी पर्वत हैं, केन्या और किलिमंजारो। किलिमंजारो अफ्रीका महाद्वीप का सबसे ऊंचा पर्वत है और ज्वालामुखी पर्वत है ये दोनों ही। अफ्रीका का एकमात्र मोड़दार पर्वत एटलस है जो उत्तरी पश्चिमी अमेरिका अफ्रीका में है। मोरक्को अल्जीरिया में ये एटलस पर्वत है और यूरोप तक इसका विस्तार है। इसकी सर्वोच्च चोटी पूछे तो माउंट ड्यूबकर इसकी सर्वोच्च चोटी है। हाँ, अब देखो विश्व का सबसे बड़ा मरुस्थल है सहारा है जो उत्तरी अफ्रीका में है। विश्व की सबसे बड़ी नदी नील नदी है जो विक्टोरिया झील से निकलती है और भूमध्य सागर में गिरती है। अफ्रीका की सबसे बड़ी झील विक्टोरिया झील है। विक्टोरिया से होकर विषुवत रेखा गुजरती है। अफ्रीका की दरार घाटी यानी भ्रंश घाटी या रिफ्ट वैली अफ्रीका की न्यासा या मलावी झील से शुरू होकर लाल सागर को पार करती हुई एशिया के मध्य सागर तक पहुंच जाती है ये, ठीक है। इस घाटी में अनेक झीलें हैं जो उत्तर से दक्षिण में क्रम उनका ये है Rudolf, Albert, Edward, Kivu, Tanganyika, Nyasa यानी कि मतलब मलावी झील। ये झीलें हैं जो उत्तर से दक्षिण के क्रम में है। अफ्रीका की सबसे अधिक जल ढोने वाली नदी कांगो यानी कि जायरे है। विस्तृत रेखा को दो बार पार करती है ये नदी। दो जलप्रपात हैं इस पर, लिविंग स्टोन और स्टैनले जलप्रपात है। अफ्रीका की सबसे अधिक जल विद्युत उत्पादन करने वाली नदी जाम्बेजी नदी है जो करीबा बांध से जल विद्युत का उत्पादन करते हैं। विक्टोरिया जलप्रपात इसी नदी पर है, ऊंचाई हेतु प्रसिद्ध है वो। और अफ्रीका की प्रमुख नदियां लिम्पोपो मकर रेखा को दो बार काटती है। जाम्बेजी, लिम्पोपो हिंद महासागर में अपना जल उड़ेल देती हैं और नाइजर, जायरे, ऑरेंज ये तीन नदियां हैं जो अटलांटिक महासागर में अपना जल ले जाती हैं। ये जो चीज़ें हैं आपको नोट्स बनाने के लिए मदद करेंगे। नोट्स बनाना चाहो तो इनको बना सकते हो और बेहद इम्पोर्टेंट चीज़ों को ही हमने इस वीडियो में शामिल किया है। अब देखो अफ्रीका महाद्वीप में सघन आबादी के तीन क्षेत्र हैं और वो तीन क्षेत्र कौन कौन से हैं? नील नदी की घाटी है, पश्चिमी अफ्रीका है और दक्षिणी पूर्वी पठारी प्रदेश है। जनशून्य प्रदेश भी है अफ्रीका महाद्वीप में। सहारा है, कालाहारी मरुस्थल है, मध्यवर्ती क्षेत्र है जो कांगो बेसिन का जो क्षेत्र है वो दलदली और घने वनों वाला है, तो यहाँ लगभग जनशून्य ही माना जाता है। दक्षिणी सूडान एक देश है अफ्रीका महाद्वीप में जो 2011 में स्वतंत्र हुआ है और यूएनओ का एक सौ तिरानवेवां सदस्य बना है। इसकी ईसाई बहुल जनसंख्या है, यानी कि ईसाई बहुल देश है ये, और इसकी राजधानी है वो जुम्बा है। इथोपिया में ओमो नदी पर गायब थर्ड बांध बनाया गया है।
एक विशेष बात है अफ्रीका महाद्वीप से संबंधित, वो देखो सोना, हीरा, प्लेटिनम के उत्पादन में अफ्रीका अग्रणी है। विशाल भंडार हैं इसके पास कोबाल्ट के, मैग्नीशियम के, क्रोमियम के, टिन के, बॉक्साइट के और तांबा, यूरेनियम के। परंतु लोहा और कोयले की कमी है यहाँ पर। इसी वजह से अफ्रीका महाद्वीप का इतना औद्योगिक विकास नहीं हो पाया है। ये कारण कई बार परीक्षा में पूछते हैं कि इतने खनिज संसाधन होते हुए भी अफ्रीका महाद्वीप का औद्योगिक विकास अच्छे से क्यों नहीं हो पाया, यानी कि उस स्तर का क्यों नहीं हो पाया जिस स्तर का होना चाहिए था। तो उसके दो ही कारण हैं, एक तो लोहा और एक कोयला। और ये दोनों ही जो चीज़ें होती हैं, खनिज होते हैं, वो किसी भी देश के औद्योगिक विकास के लिए बहुत ज़रूरी होते हैं, जापान को छोड़ के। जापान एक ऐसा देश है जिसके पास लोहा, कोयला वगैरह नहीं है, वो आयात करता है और फिर भी अपना विकास अच्छे से किया है उसने। तो इसका विकास न होने का ये मेन कारण है। खनिज तेल इसके उत्तरी देशों में निकाला जाता है और उनके नाम भी कई बार परीक्षा में पूछा गया है। लीबिया और अल्जीरिया में खनिज तेल निकाला जाता है। अफ्रीका के उत्तरी सीमा से स्वेज मार्ग निकलता है और दक्षिण से उत्तर उत्तम आशा अंतरीप यानी कि केप ऑफ गुड होप निकलता है। ये दो जलीय मार्ग हैं जिनसे अंतर्राष्ट्रीय व्यापार होता है और अंतर्राष्ट्रीय आवागमन होता है। इस संपूर्ण महाद्वीप की 10% ही कृषि योग्य भूमि है। नील घाटी की मिट्टी सर्वाधिक उपजाऊ है, इसमें अगर पूछे तो सवाल। खाद्य फसल यहाँ कंदमूल है जैसे कसाव है, रतालू है। अन्य खाद्यान्न फसल है मक्का। और नकदी फसलों में ते, तेड़, तेल, ताड़ और मूंगफली, कोको, कहुआ, कपास, सिसल, ये इसकी नकदी फसलें हैं। तेल ताड़ का देश कहते हैं नाइजीरिया को, क्योंकि वहाँ तेल ताड़ अच्छा निकाला जाता है। कपास नील घाटी में और काजू पूर्वी भाग में, सिसल तंजानिया में, तेल ताड़, मूंगफली, कोको, कौवा पश्चिमी अफ्रीका में निकाला जाता है, यानी कि अटलांटिक महासागर की तरफ है। तंजानिया के दो द्वीप हैं, जंजीबार और पेमा। लौंग और इलायची का भरपूर उत्पादन करते हैं। विश्व की 90% लौंग इन दो द्वीपों से उत्पादित होती है। अफ्रीका विश्व की जल विद्युत का 5% ही उत्पादन कर पाता है, जबकि इसकी क्षमता जो है वो 28% है। इथोपिया में ब्लू नील पर ग्रेट रेनिसेंस बांध बनाकर अफ्रीका की सबसे बड़ी जल विद्युत परियोजना का निर्माण किया गया है। कालाहारी मरुस्थल जो है वो बोत्सवाना, नामीबिया, दक्षिण अफ्रीका में है। सबसे अधिक इसका विस्तार बोत्सवाना में है, ये भी परीक्षा में बहुत बार पूछा गया है। विश्व में सबसे अधिक तापमान लीबिया के अल अजीजिया में अट्ठावन डिग्री सेंटीग्रेड रहा है, जो विश्व का सबसे अधिक तापमान है। विश्व के पास, विषुवत रेखा के पास वर्ष भर वर्षा होती रहती है। जलवायु उष्णार्द्र और गर्म होकर हवाएं ऊपर उठती हैं, जिससे संघनित होकर वर्षा होती है, समायनीय वर्षा होती है। उष्ण आर्द्र जलवायु के कारण यहाँ उष्णकटिबंधीय वन पाए जाते हैं। विषुवत रेखीय वर्षा वन मिलते हैं, जिनको उष्णकटिबंधीय और विषुवत रेखीय वर्षा वन कहा जाता है। वो घने वन होते हैं जो लंबे लंबे पेड़ होते हैं और सूर्य की किरणें भी धरातल तक नहीं पहुंच पाते हैं, इतने गहरे पेड़ होते हैं वहाँ। तो ये जो लाल रंग में मैंने दिखा रखा है वो ये विषुवत रेखा के पास का क्षेत्र है, सघन वन पाए जाते हैं। ये कांगो बेसिन है ज़्यादातर। इस क्षेत्र के उत्तर और दक्षिण में गर्मी में वर्षा होती है, विषुवतीय क्षेत्र से कम वर्षा होती है। यहाँ पर ये टिक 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 पॉइंट पॉइंट कर रखे हैं, ये क्षेत्र ये है। और यहाँ पर सवाना तृणभूमि, तृणभूमि मतलब घास भूमि मिलती है सवाना, और इसको सवाना या सूडान तुल्य जलवायु कहा जाता है, जो डॉट डॉट कर रखा है। ये क्षेत्र जो है ये सवाना या सूडान तुल्य जलवायु वाला है। और लाल रंग से मैंने दिखाया है ये जायरो क्षेत्र का, कांगो क्षेत्र का दलदली क्षेत्र आता है, घने वन है और विषुवत रेखीय जलवायु यहाँ पर पाई जाती है। देखो अब सहारा कालाहारी की जलवायु जो है वो गर्म और शुष्क है। यहाँ पर वनस्पति जो मिलती है वो खजूर, कैक्टस, नागफनी जैसी मिलती है। सहारा में ऊँट पाले जाते हैं। कालाहारी में शुतुरमुर्ग एक मुख्य जीव है। हॉर्न ऑफ अफ्रीका में इथोपिया, इरिट्रिया, सोमालिया, जिबूती देश आते हैं। ये पशुपालन का क्षेत्र है। भूमध्य सागरीय जलवायु पाई जाती है। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अफ्रीका महाद्वीप में कहाँ मिलती है भूमध्य सागरीय जलवायु? भूमध्य सागरीय जलवायु की दो विशेषताएं हैं। यहाँ पर सर्दियों में बारिश होती है, गर्मियों में वर्षा नहीं होती है। और यहाँ जो वनस्पति पाई जाती है वो छोटे-छोटे बौने पेड़ मिलते हैं, जैसे अंगूर है, जैतून है, ऐसे झाड़ी नुमा पेड़ मिलते हैं। और जो खट्टे रसदार फल होते हैं उनके पेड़ यहाँ पर मिलते हैं। तो ये भूमध्य सागरीय जलवायु जो है वो अफ्रीका महाद्वीप में दो जगह मिलती है। एक तो यूरोप के तटीय भागों में, यानी कि भूमध्य सागर के तटीय क्षेत्रों में, ठीक है, ये दो क्षेत्र हैं। और दक्षिण में, दक्षिणी पश्चिमी क्षेत्र में यहाँ एक जो मैंने लाल रंग में दिखा रखा है ये भूमध्य सागरीय जलवायु के क्षेत्र है, ठीक है।
तो देखो ये पीले कलर में मैंने दिखाई है, ये है सवाना यानी कि सूडान तुल्य जलवायु। ये सूडान में पाई जाती है, इसलिए इसको सवाना प्रकार की जलवायु जो है वो सूडान में मिलने के कारण इसको सूडान तुल्य जलवायु बोल देते हैं। और ये जो है ये उष्ण मरुस्थलीय जलवायु है, क्योंकि इसमें नामीब और नामीबिया और सहारा मरुस्थल मिलते हैं। और ये जो ये है नामीब मरुस्थल, ये न्यूबिनियम मरुस्थल है और सहारा है। और ये जो जलवायु दिखाई है मैंने, शीतोष्ण घास के मैदान हैं ये, जिनको वेल्ड कहते हैं, और मिस्र गणराज्य है। सहारा मरुस्थल का उद्यान कहते हैं इसको, नील का वरदान कहा जाता है। नील नदी इसी से होकर बहती है। यह देश थोड़ा सा एशिया महाद्वीप में भी प्रवेश करता है। राजधानी काहिरा है। कहाँ प्रवेश करता है एशिया महाद्वीप में? सिनाई प्रायद्वीप के पास से ये एशिया महाद्वीप में प्रवेश करता है। एशिया का सिनाई प्रायद्वीप एशिया और अफ्रीका को जोड़ता है। नील के दोनों ओर जलोढ़ मिट्टी की पट्टी है जो उपजाऊ है, जिसमें कपास की कृषि की जाती है। काहिरा के पास नील कई धाराओं में बंटकर भूमध्य सागर में गिरती है, जहां पर ये डेल्टा का निर्माण करती है। अब यहाँ आपसे ये पूछें कि क्या नील नदी डेल्टा बनाती है, तो नील नदी बनाती है, लेकिन कांगो नदी डेल्टा नहीं बनाती है। ठीक है, असवान बांध जो है वो नील नदी पर है। नील नदी का सबसे ऊंचा बांध है असवान बांध। काहिरा समस्त अफ्रीका महाद्वीप का सबसे बड़ा नगर है, जो मिस्र की राजधानी है। तो अब ये था आपका अफ्रीका महाद्वीप, और मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।